Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
कर्नाटक के बेंगलुरु में पुलिस ने मोबाइल चोरों पर शिकंजा कसने के लिए खास पहल शुरू की है। बेंगलुरु पुलिस ने मोबाइल झपटने वालों चोरों के खिलाफ शिकायत न दर्ज करके कोई कार्यवाही न करने की शर्त पर चोरों को फोन वापस लौटाने के लिए मौका देगी। इसके तहत एक पोस्ट बॉक्स रखा जाएगा, जहां चोर ये फोन रखकर अपनी पहचान बताए बिना जा सकते हैं। ऐसा देश में पहली बार हो रहा है। बेंगलुरु शहर का नाम बेस्ट आईटी सेक्टरों में आता है, लेकिन फिलहाल यह शहर फोन स्नैचिंग के मामले में भी रिकॉर्ड तोड़ रहा है। इस शहर में फोन झपटने की समस्याएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। वहीं पुलिस के सामने यह समस्या फिलहाल सबसे बड़ी चुनौती बनी हुई है। लाखों कोशिशों के बाद भी पुलिस के हाथ खाली हैं, लेकिन इस समस्या से लड़ने के लिए बेंगलुरु पुलिस ने खास तरकीब निकाल ही ली है। पुलिस का मानना है कि उन लोगों को पुलिस थाने आने की कोई जरूरत नहीं है, उनकी पहचान गुप्त रखी जाएगी। साथ ही चुराने वालों पर भी कोई कार्यवाही नहीं की जाएगी। इन मोबाइलों को उनके मालिकों तक पहुंचाना ही पुलिस की जिम्मेदारी है, जिसके चलते यह पहल शुरू की जा रही है। इसके लिए पुलिस कमांड सेंटर के पास पोस्ट बॉक्स लगाएगी। और वहीं दूसरी तरफ जिनका फोन चोरी हुआ है, उन्हें अब पुलिस थाने आने की भी कोई जरूरत नहीं है। पुलिस के मुताबिक फोन चोरी होने पर अब उन लोगों को कोई एफआईआर दर्ज कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये लोग अपना मोबाइल खोने पर पुलिस कंट्रोल रूम में कॉल करके सबसे पहले सूचना देंगे। इसके बाद central equipment identity register app के जरिए मोबाइल नंबर और आईएमईआई नंबर डालेंगे। पुलिस इस ऐप के जरिए जल्द से जल्द मोबाइल ट्रैक करके वापस कराने की व्यवस्था करेंगी। अगले दो दिनों के अंदर police CEIR app launch करने वाली है।
Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.